हेलो बच्चों, केम छो मजामा? तो चलिए आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, Ex-10.2 क्वेश्चन नंबर 10। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या है इस क्वेश्चन में। देखिए जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, क्वेश्चन हमें दिया हुआ है कि the proof that the angle between the two tangents drawn from an external point to a circle is supplementary. Supplementary करने का मतलब हुआ 180 degree to the angle subtended by the line segment joining the points of contact at the centre. चलिए फिगर से समझते हैं इसको। देखिए यहाँ मैंने बना लिया एक सर्कल, ठीक है, क्या बनाया मैंने, एक सर्कल बनाया। एक्सटर्नल पॉइंट पर यहाँ एक कोई पॉइंट ले लेते हैं, इस पॉइंट का नाम हमने पी दिया। ये पॉइंट क्या है, सर्कल के आउटसाइड में है, यानी एक्सटर्नल पॉइंट है। और यहाँ से हमें दो टेंजेंट्स ड्रॉ करने हैं। यहाँ मैंने एक टेंजेंट ड्रॉ कर लिया लाइक दिस, और यहाँ से एक टेंजेंट ड्रॉ कर लेते हैं इस तरह से। और यहाँ centre of the circle that is नाम दिया मैंने ओ। यहाँ कुछ नाम देते हैं, मैंने इसका नाम दिया ए, इसका नाम दिया बी। यहाँ से आपको ये पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, है ना, क्या बोलते हैं, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से आपको सेंटर को ज्वाइन करना है और यहाँ से इसको ज्वाइन करना है, ठीक है। यहाँ हमें प्रूफ करना है कि दिस एंगल यानी A P B plus A O B, this angle, इसका सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा, यानी सप्लीमेंट्री। ये हमें प्रूफ करना है। ये हमने समझा कि क्या हमें प्रूफ करना है। देखिए सबसे पहले क्या लिखते हैं कि P A and P B are two tangents, ठीक है, P A and P B are two tangents drawn from an external point P, ठीक है। ये आपने समझा। क्या प्रूफ करना हमें, तो यहाँ हमें प्रूफ करना है ना, तो आप लिख सकते हैं टू प्रूफ में। ये एक तरह से आपके लिए गिवन हो गया। क्या प्रूफ करना है हमें, हमें प्रूफ करना है कि एंगल ए पी बी, बताइए, angle A P B plus A O B, angle A O B equal to 180 degree, ये हमें प्रूफ करना है। आ जाते हैं प्रूफ में। देखिए क्या लिखेंगे प्रूफ में हम, बताइए। चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ ये समझने की कोशिश करते हैं कि इसको कैसे प्रूफ करेंगे। देखिए सबसे पहले आप ये समझने की कोशिश करिए कि आपने पढ़ा होगा P A O, angle P A O, this one 90 होगा, P B O this angle भी 90 होगा ना। क्यों? क्योंकि इसके लिए आपने एक थ्योरम पढ़ा है। कौन सा थ्योरम पढ़ा है बताइए? The tangent to a circle is perpendicular to the radius, पढ़ा ना आपने, the tangent to a circle is perpendicular to the radius. इसी थ्योरम का यूज करते हुए हम लोग ये बता देंगे कि ये दोनों एंगल हमारा क्या होगा, 90 90। अगर ये 90 और ये 90 है तो फिर आप अगर आप किसी भी क्वाड्रिलेटरल में आते हैं, देखिए दिस वन क्या है, दिस वन क्या है, एक क्वाड्रिलेटरल, पी ए ओ बी एक क्वाड्रिलेटरल है। और जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी क्वाड्रिलेटरल में चारों एंगल्स का सम कितना होता है, 360 डिग्री, है ना। किसी भी क्वाड्रिलेटरल में अगर हम चारों एंगल्स को ऐड कर दें तो कितना आएगा, 360 डिग्री। इसमें से हमें दो एंगल्स का वैल्यू पता चल चुका है कि ये भी 90 होगा, ये भी 90 होगा। और इस तरह से अगर हम यहाँ 90 90 पुट कर देते हैं तो इन दो एंगल्स का सम 180 हो जाएगा। ये हम लोग इजीली निकाल सकते हैं, है ना। तो चलिए सबसे पहले क्या लिखते हैं, पहले थ्योरम लिख लेते हैं कि the Tangent, the tangent to a circle is perpendicular to the radius, perpendicular to the radius. यहाँ आप ये भी लिख सकते हैं through the point of contact. क्या लिख सकते हैं? Through the point of contact, through the point of contact. ठीक है, ये हमने सबसे पहले थ्योरम लिख लिया। इस बेसिस पर हम लोग क्या बोल सकते हैं कि एंगल पी ए ओ, क्या बोल सकते हैं, पी ए ओ कितना होगा हमारा 90 degree, and similarly P B O, angle P B O ये भी क्या होगा 90 डिग्री। ये आपने समझा, P A O and P B O both are 90 होगा। थ्योरम क्या था, अब हम जानते हैं किसमें, क्वाड्रिलेटरल में। अब आते हैं इन क्वाड्रिलेटरल, इन क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल का नाम लिख सकते हैं P A O B, P A O B. अब किसी भी क्वाड्रिलेटरल में चारों एंगल्स को हम लोग ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा 360। एंगल बताइए पी ए ओ, देखिए पी ए ओ, इस एंगल को क्या बोलेंगे A O B plus angle A O B plus इस एंगल को क्या बोलेंगे P B O, angle P B O और प्लस इस एंगल को बोलेंगे A P B, angle A P B equal to बताइए 360 डिग्री। ये आपने समझा। यहाँ आप रीजन में दे सकते हैं the sum of the angles of a quadrilateral is 360, है ना। क्या लिखते हैं कि the sum of angles of a quadrilateral equal to क्या होता है 360 डिग्री, ये हम लोग लिख देते हैं। अब देखिए P A O, P A O कितना है हमारे पास 90, यहाँ मैंने क्या लिखा पी ए ओ के प्लेस में 90। Angle A O B, A O B ये हमें नहीं पता ना, तो ए ओ बी के प्लेस में ए ओ बी लिखते हैं। पी बी ओ कितना है, देखिए पी बी ओ कितना है अगेन 90 डिग्री, और पी ए पी बी कितना है, ए पी बी नहीं पता हमें, यही तो हमें कैलकुलेट करना है, इक्वल टू 360 डिग्री। ठीक है, अब देखिए 90 90 कितना हो गया 180, 90 प्लस 90 180, इस 180 को इधर शिफ्ट कर लेते हैं तो यहाँ हमारे पास क्या बचेगा angle A O B plus angle A P B equal to 360 degree minus 90 plus 90 180, 180 को हम लोग इस तरफ शिफ्ट कर लेते हैं तो माइनस 180, और इसको अगर हम लोग माइनस करते हैं तो कितना आएगा 180 डिग्री। यानी हमें क्या प्रूफ करना था, A P B angle A P B plus angle A O B equal to 180, A O B plus A P B equal to 180 आ चुका है, that is हमारा प्रूफ हो चुका है। ठीक है, इसको आप आगे पीछे लिख सकते हैं, इसको आप आगे लिख लीजिए, इसको पीछे लिख लीजिए। तो इस तरह से यहाँ हमने प्रूफ कर लिया कि this angle plus this angle कितना हो जाएगा 180। I think यहाँ आपको इजीली समझ में आ गया होगा कि अभी तक हम लोगों ने कैसे इसको सॉल्व किया। सबसे पहले हमने क्या बताया, दिस एंगल और दिस एंगल 90 होगा थ्योरम को अप्लाई करते हुए।
क्योंकि रेडियस हमेशा टेंजेंट पर 90 का एंगल फॉर्म करता है। क्या करता है? रेडियस हमेशा टेंजेंट पर 90 का एंगल फॉर्म करता है। दैट्स वाई दिस एंगल भी 90 और दिस एंगल भी 90। अब आपको पता है कि किसी भी क्वाड्रिलेटरल में चारों एंगल्स का सम कितना होता है, 360 डिग्री। और अगर हम लोग यहाँ पर 90 90 पुट कर लेते हैं तो यहाँ पर इजीली हम लोग 180 प्रूफ कर सकते हैं। आई होप कि ये क्वेश्चन आपको इजीली समझ में आया होगा।